नमस्कार, हम सब साथी रशिया घूमने के लिए आए थे नए साल के साथ। एक कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लो जिसमें आपको कुछ नहीं करना है, आपको मतलब हेल्पर की जॉब मिलेगी खाना वगैरह बनाने में या।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में इंडिया और सऊदी अरब की कुछ नई और बड़ी खबरें आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूं, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें ताकि पूरी जानकारी आप लोगों को मिले। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि इंडिया से विदेश में काम करने के लिए गए हजारों इंडियन लोग किस तरह से मौत के मुंह में पहुंच गए हैं, यहां तक कि कुछ इंडियन लोगों की मौत भी हो चुकी है। साथ में यह भी बताने वाला हूं कि एक दिन पहले सऊदी अरब के अंदर पांच गैर मुल्की वर्करों को मौत की सजा भी दे दी गई है। इसके अलावा अरब देश में काम करने वाले इंडियन लोगों के लिए आई कुछ अच्छी खबर भी आपको बताने वाला हूं। तो इन सारी खबरों के बारे में जानने के लिए एक बार फिर से आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। लेकिन आज की इस वीडियो में सबसे पहले बात कर लेते हैं अपने इंडिया से इसराइल में काम करने के लिए गए हजारों इंडियन वर्करों से जुड़ी एक बहुत ही बुरी खबर के बारे में। उस खबर का स्क्रीनशॉट आप यहां स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसकी वजह से कल से पूरे इंडिया के अंदर हंगामा मचा हुआ है, क्योंकि जो इंडियन बेचारे लाख डेढ़ लाख सैलरी पाने के चक्कर में इंडिया से इसराइल में काम करने के लिए गए थे, वो लोग वहां मौत के मुंह में पहुंच गए हैं और कुछ इंडियन लोगों की मौत भी हो गई है, जिसकी चर्चा कल से पूरे इंडिया के अंदर हो रही है। पूरी खबर क्या है ये भी आप लोग जान लीजिए। तो देखिए, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि अभी हाल ही में अपने इंडिया से हजारों इंडियन लोग लाख डेढ़ लाख की सैलरी पाने के चक्कर में इंडिया से इसराइल में काम करने के लिए गए हुए हैं, लेकिन उन इंडियन लोगों को इसराइल के अंदर ऐसी जगह पर रख दिया गया है जहां पर लेबनान बॉर्डर से हिजबुल्लाह की तरफ से हमले हो रहे हैं। खबरों में बताया गया है कि इंडियन वर्करों को जिस एरिया में रखा गया है वो एरिया असल में इसराइली बस्ती थी, वहां पर इसराइली लोग रह रहे थे, लेकिन हिजबुल्लाह के हमले के डर से उन इसराइली यहूदियों को वहां से निकालकर टेंटों में या फिर दूसरी जगहों पर शिफ्ट कर दिया गया है और उनकी जगह पर इंडिया से काम करने के लिए गए इंडियन लोगों को रख दिया गया है, जहां पर हिजबुल्लाह के हमले हो रहे हैं। और कल उसी हिजबुल्लाह के हमले में एक इंडियन की मौत हो गई है और सात इंडियन वर्कर घायल हो गए हैं। और इसकी शिकायत जब इंडिया में मौजूद इसराइली एम्बेसी में की गई तो एम्बेसी वालों ने बहुत ही बेशर्मी से कह दिया कि इसमें इसराइल की गलती नहीं बल्कि हिजबुल्लाह की गलती है, क्योंकि हिजबुल्लाह उस एरिया में लगातार हमले कर रहा है। तो देखिए, आप लोगों को तो याद ही होगा कि यही बात बोलकर इंडियन वर्करों को इसराइल बुलाया जा रहा था कि हमास और हिजबुल्लाह के हमले में वहां के जो घर टूट गए हैं, जो बिल्डिंगें टूट गई हैं, उन्हें फिर से बनाना है। लेकिन सोचने वाली बात यह भी है कि लड़ाई अभी तक खत्म नहीं हुई है। अभी भी इसराइल फलस्तीनियों पर दिनों रात हमले कर रहा है और जवाबी कार्रवाई में थोड़े बहुत हमले हमास और हिजबुल्लाह की तरफ से भी हो रहे हैं। तो ये तो थी इंडिया से इसराइल में जाने वाले इंडियन वर्करों के बारे में आई एक बड़ी खबर।
अब इसके अलावा ये एक दूसरी वीडियो भी आप लोग देख लीजिए। ये वीडियो सऊदी अरब या फिर इजराइल की नहीं है, बल्कि ये वीडियो यूक्रेन की है। इस वीडियो में दिखने वाले लोग भी इंडियन हैं जो रशिया में घूमने के लिए गए थे, लेकिन वहां पर जाकर फंस गए हैं। इस वीडियो में ये लोग बता रहे हैं कि ये लोग नए साल पर रशिया घूमने के लिए गए थे, लेकिन वहां पर जाने के बाद वहीं का एक एजेंट इन्हें घुमाने फिराने के बहाने एक जगह पर ले जाकर इनके सारे पैसे लेकर वहां पर छोड़कर चला गया, जिसके बाद रशियन पुलिस आकर इन लोगों को गिरफ्तार कर लेती है और फिर इन्हें चार छह दिन जेल में रखने के बाद रशियन आर्मी इनके सामने एक शर्त रखती है कि या तो आप लोग हमारे साथ में एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करो जिसमें आपको कुछ काम दिया जाएगा, नहीं तो आपको दसों साल तक जेल में रहना पड़ेगा। लेकिन अगर कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लोगे तो आप लोगों को खाना पकाने का, साफ सफाई का, यही सब काम दे दिया जाएगा। जिसके बाद इन लोगों ने जेल में रहने से बेहतर काम करने वाले कॉन्ट्रैक्ट पर साइन कर लिया। वो कॉन्ट्रैक्ट रशियन भाषा में था, उसमें क्या लिखा था इन लोगों को कोई पता नहीं चला। लेकिन जब इन लोगों ने उस कॉन्ट्रैक्ट पर साइन कर लिया, जिसके फौरन बाद वहां की आर्मी ने इन लोगों को ले जाकर फौजी ट्रेनिंग देनी शुरू कर दी और थोड़ी बहुत ट्रेनिंग देने के बाद में इन लोगों को रशिया की तरफ से लड़ने के लिए ले जाकर यूक्रेन में छोड़ दिया गया। अब ये लोग इस वीडियो में रो रहे हैं कि इन्हें ठीक से बंदूक पकड़ना भी नहीं आता है, ये लोग जंग नहीं लड़ सकते, इन्हें किसी तरह से वहां से निकाला जाए। और अब बात कर लेते हैं अरब देश में काम करने के लिए गए इंडियन वर्करों से जुड़ी एक बहुत ही अच्छी खबर के बारे में। तो देखिए, ये खबर सऊदी अरब की नहीं है, सऊदी अरब की जो खबर है आगे चल के आपको बता रहा हूं, लेकिन पहले इस खबर को आपको बता देना चाहता हूं जो अरब इमारात की है, जहां पर काम करने के लिए गए इंडियन वर्करों के लिए एक इंश्योरेंस स्कीम लाई गई है, जिसमें अगर इंडियन लोग सालाना पैंतीस दिरहम से लेकर के पचहत्तर दिरहम तक का एक प्रीमियम भरते रहते हैं तो उन्हें पैंतीस हजार दिरहम से लेकर पचहत्तर हजार दिरहम तक मिल सकता है। मिल सकता है नहीं बल्कि उन्हें मिलेगा। पूरी खबर क्या है ये भी आप लोग जान लीजिए। तो जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि इंडिया से अरब देशों में जाकर काम करने वाले वर्करों के साथ काम के दौरान अगर कोई हादसा हो जाता है तो वो कंपनी उस इंडियन वर्कर को एक मुआवजा देती है, यानी एक हर्जाना देती है, जिसमें अगर वर्कर का हाथ पांव टूट गया या फिर उसे कोई इंजरी हो गई, यहां तक कि वर्कर की अगर मौत हो जाती है तो कंपनियां ऐसे इंडियन वर्करों को एक मुआवजा देती हैं। लेकिन अगर उसी इंडियन वर्कर की नेचुरल तरीके से मौत हो जाती है या फिर काम से हट के बाहर कहीं घूमते फिरते वक्त उसका एक्सीडेंट हो जाता है तो फिर उस केस में उस वर्कर की कंपनी कोई भी हर्जाना, कोई भी मुआवजा नहीं देती है। तो इसी चीज को देखते हुए अरब इमारात के अंदर एल पी पी नामक यानी लाइफ प्रोटेक्शन पॉलिसी नामक एक पॉलिसी शुरू की गई है, जिसमें अगर कोई भी ब्लू कॉलर वाला इंडियन वर्कर यानी जो लोग लेबर कैटेगरी के वर्कर होते हैं, वो लोग अगर साल के सैंतीस दिरहम से लेकर पचहत्तर दिरहम का एक प्रीमियम भरते रहते हैं तो काम वाली जगह से हटकर अगर उनके साथ कोई हादसा होता है जिसमें उनके हाथ पैर टूट जाते हैं या फिर कोई इंजरी हो जाती है, यहां तक कि अगर उनकी मौत हो जाती है, तो फिर इस इंश्योरेंस पॉलिसी के तहत उस वर्कर को पैंतीस हजार इमराती दिरहम से लेकर के पचहत्तर हजार इमराती दिरहम दिया जाएगा। और अगर वर्कर की उस हादसे में मृत्यु हो जाती है, उसकी मौत हो जाती है, तो वो पैसे उसके परिवार वालों को, उसके बाल बच्चों को दे दिया जाएगा। इसके अलावा आप बात कर लेते हैं सऊदी अरब के अंदर काम करने वाले गैर मुल्की लोगों से जुड़ी एक बड़ी ही खतरनाक खबर के बारे में, जिसमें एक दिन पहले पांच गैर मुल्की लोगों को मौत की सजा दी गई है। हालांकि वो पांचों इंडियन, नेपाली या फिर बांग्लादेशी नहीं बल्कि पाकिस्तानी थे। इस खबर में बताया गया है कि सऊदी अरब की एक कंपनी में चोरी करने के मकसद से घुसने वाले उन पांचों पाकिस्तानियों ने उस कंपनी के वॉचमैनों के साथ में मारपीट की, जिसमें एक बांग्लादेशी वॉचमैन की मौत हो गई थी, जिसके इल्जाम में एक दिन पहले उन पांचों पाकिस्तानियों को सऊदी अरब के अंदर मौत की सजा दे दी गई है। तो ये थी इस वीडियो में इंडिया और अरब देशों में काम करने वाले इंडियन लोगों से जुड़ी कुछ नई और बड़ी अपडेट, जिसे मैंने आपके साथ में शेयर कर दी। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे जरूर सिलेक्ट कर लीजिए, ताकि हमारी आने वाली और भी दूसरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। क्योंकि इंडिया और देश दुनिया की कुछ बड़ी खबरों के साथ साथ सऊदी अरब में काम करने वाले गैर मुल्की लोगों से जुड़ी जितनी भी जरूरी खबरें होती हैं वो मैं डेली अपने इस चैनल पर लाते रहता हूं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।